प्रदिश प्रभारी लक्ष्मी कांद बाचपेई ने प्रदिश अद्धिक्ष भापुलाद मरांडी पर लगे आरोपोगल लेकर हेमें सरकार पर निशाना साथा है उनने कहा कि सरकार हेमें सोरेन की है आरोप उनकी पार्टी लगा रही है अगर आरोप में दम है तो इसकी निश्पक्ष चांच कराएं लक्ष्मी कांद बाचपेई ने कहा खुद एडी के धर से भागा भागा फिर रहा है वो बाबूलाद मरांडी पर बेतु का अनगल आरोप लगा रहा है ये तो केवल ब्रह्म फेला का जनता को ब्रहमित किया जा रहा है शरकार में हिमत है और आरोप में दम है तो उनके पास जितनी जांच एजिंसिया हैं उससे जांच कराएं और दोश्यों को सजा दें उन्हें इसा करने से कौन रोख रहा है बाबूलाद मरांडी भागने वाले नेता नहीं है सुप्रिम कोर्ट भी कहेगा एडी के सवालों का जबाब दे लक्ष्मी कांद माश्पे ने कहा दरसल हैमन सरकार बाबूलाद मरांडी की संकर प्याता को मिल रहे व्यापक जन समातन से घबरा गई है संथाल परंगना की जनता ने लाखों की संक्या में यात्रा में शामिल होकर सरकार की नीन हराम कर दी है इसलिए सत्ता पक्ष बुख्लाया है और मरांडी जी पर आरुप लगा रहा है कि हेमन सरकार ने पिछले साड़े तीन वर्षों में केवल राज के खान खानीज बालू पत्तर जमीन को लूटा है ये ब्रश्चाचार की बात अब गाउं गाउं तक पहुँच चुकी है इसी के साथ बने राजगामा टीवी के साथ परने वाद